हेलो एव्रिवान, वेलकम टो आवर यूट्यूब चनल, नीट यूजी इन 10, बाइट साइज वीडियोज फोर नीट यूजी, अगले 10 मिनट में हम इस चैनल पे बेस, हम इस चैनल पे नीट यूजी के टोपिक, एसी पे बेस, कुछ प्रीविएस एर कोश्चिन करेंगे, एम एलन केरियर इंसिटूट चंडिगाड, मेंटरिंग देनीट एस्पेरेंट्स फ्रॉम लास्ट 11 प्लस एप्स, अनकेडमी इस बेस्ट ओनलाइन लर्निंग प्लैट्फोर्म, अनकेडमी के प्लस सब्सक्रिप्शन पे आपको क्या-क्या मिलेगा, प्लस सब्सक्रिप्शन प आप इंडिया's best top educators, जो आनकेडमी के प्लैट्फोर्म पे हैं, उनकी live classes और recorded classes को अपने comfort के हिसाब से किसी भी device से anytime from anywhere access कर पाएंगे, आइकोनिक सब्सक्रिप्शन के अगर बात करूँ, आइकोनिक में all benefits of plus आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, उसके लावा personal coach मिलेगा one-on-one guidance के लिए study planner होगा, customized study plan with bi-weekly reviews होगे, test analysis, in-depth test analysis होगा with personalized feedback to improve your time management and exam approach, अब अगर हम यहां से, ध्यान से समझाना बेटर, अगर हम यहां पर pricing के बात करें, 24th October से plus की, one month की price 7,000, three month की 17.5,000, six month की 28,000, one year की 38,500, two year की 56,000, बट जैसे आप मेरा code यूज़ करेंगे live AV, आपको 10% का उफ मिलेगा, one month की 6,300, three month की 15,750, six month की 25,200, one year की 34,000, 650 and two year की 50,400 हो जाएंगे, अगर मैं iconic की fee structure की बात करूँ, six month की fee 38,000, one year की fee 65,000, two year की fee 1 lakh, बट जैसे आप मेरा code यूज़ करते हैं live AV, आपको 10% का उफ मिलेगा, six month की final fee 34,200, one year की final fee 58,500, और two year की final fee 90,000 हो जाएंगे, ध्यान रखना, live AV is my referral code, इस code का यूज़ करते ही आपको fee में 10% का उफ मिलेगा, unacademy learning app को अपको play store पे download करना है, install करना है, उसके बाद आप इस पर अपना account बनाएंगे, register करेंगे, उसके बाद आप इस app के सारे features को access कर पाएंगे, आज का जो हमारा topic है, aims 2018 में previous year questions on alternating करें, तो पहला question है, voltage across a pure inductor is represented in figure, आपको ये दिया हुआ, ये cos का graph होगा है, voltage का, तो बताना है आपको current का graph, किस में है बिटा, pure inductor, इंड़क्टर वाले में ये equation होगी बिटा, V की equation है, V not cos omega t, current, current बिटा, पीछे चलेगा, तो V not by xl, cos omega t minus pi by 2 होगा, तो जो आप current की equation लिखोगे, वो होगी, V not by xl, cos pi by 2 minus omega t, cos minus theta is cos theta, तो बिटा, यहां से आगया, V not by xl, sin omega t, वैसे भी आपको पता होना चाहिए, current sign में होता है, तो voltage cos में होती है, ग्राफ cos का है, तो current का graph sign वाला आएगा, simple sign का graph current का आएगा, कह रहा है, current आपको बताना है कि कैसे होगा, current की equation आपको निकालनी है, तो graph sign वाला आना चाहिए, अभी आप यहां पर बड़े ध्यान से देखेंगे, आपका यह जो graph है, यह cos का था, तो आपको sign का graph बनाना है, कि में वेठा, voltage दी हुए है, आपको current का graph बनाना है, तो आप यह देखो, पाइब बैट तू का फरका रहा है, पाइब बैर तू का फरकाने का मतलब है, यह graph अगर 0 से start होना चाहिए, 0 से start होने का मतलब है, यह वाला graph ए का आजाना चाहिए, ए आपका अंसर होगा, ठीक है, या यह अगर 0 से start होता अगर यह ऐसे बना होता तो यह ज़्यादा सही option हो जाती D मेरा answer हो जाता हाँ यह गलत है D सही है क्योंकि sign का graph यही बनेगा यह graph थोड़ा से dunk से बनाओगे तो ऐसा बन जाएगा 2018 में आया हुआ question है अगले question पे आते हैं A series combination of R and C is connected to an AC source of angular frequency omega Keeping the voltage same if the frequency is changed to omega by 3 current becomes half of the original value आपको रिश्यों बता नहीं तो बड़े ध्यान से देखना पहले frequency omega थी voltage पहले current मानलो i1 था क्या होगी voltage V rms y क्या होगा xc का square x r और c है ना तो 1 by omega c का square plus r का square अब क्या रहा है i2 voltage same रखी है ठीक है frequencies change to omega by 3 frequency को omega by 3 कर दिया तो यह ओगे विटा 3 by omega c का square plus r का square ठीक है तो क्या रहा है current becomes half of the original current मतलब according to question i2 is equal to i1 by 2 i2 क्या था विटा v rms by 3 by omega c का square plus r का square आप देख सकते हो ठीक है और वो क्या था v rms by 1 by omega c का square plus r square यहां से squaring यह अच्छा half हो गया बटा यहां पे half हो रहा है squaring both side 2 का square 4 हो जाएगा ठीक है 4 by 9 by omega c का square ठीक है plus r square is equal to 1 by 1 by omega c का square plus r square विधर multiply कर देता हम 4 by omega c का square plus 4 r square should be equal to 9 by omega c का square plus r square simplify करता हम 5 by omega c का square should be equal to 3 r square आई विटा clear है 5 by omega c का square should be equal to कितना बन गया विटा यह बन गया नहीं calculation में एक बार देख लो कहीं गड़बड ना हो यहां मेर से omega by 3 का मतलब omega by 3 से यह बन गया ठीक है 9 by omega c का square बिलकुल सही squaring both side किया 2 का square 4 हो गया 9 by omega c का square plus r square ठीक है उदर गया 4 by omega c का square plus 4 r square 9 by omega c का square plus r square ठीक है ना तो simplify करके आगे यहां से आगया 1 by xc का square 5 by xc का square is equal to 3 by r square नहीं 5 xc का square xc का square by r square is equal to 3 by 5 your xc by r is equal to root 3 by 5 root 3 by 5 root 3 by 5 का मतलब बिटा 0.6 का root a option will be your answer क्यों इसका मतलब हो गया बिटा root of 0.6 तो a option will be your answer यह question आपको इस वे में करना है ठीक है a answer आ गया अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाइक कर लें live av is my referral code इस code का यूज़ करने से आपको subscription fee में 10% का discount मिलेगा एम्स का paper अब अलग से नहीं होता पहले अलग होता था 2019 तक अब नेट में ही मर्ज हो चुका है thank you